दुनिया के किसी भी देश की इकोनॉमी को आगे बढ़ाने की काबिलियत अगर कोई रखता है तो वो सिर्फ और सिर्फ एक बंदा है, वो है बिजनेसमैन। नमस्कार दोस्तों, मैं Vishal Singh Gurukul training and consultancy से आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हम बात करेंगे बिजनेसमैन के बारे में। मुझे बहुत खुशी हो रही है कि आज हमारे देश के अंदर बिजनेसमैन को प्रमोट किया जा रहा है। बहुत सालों तक हमारे देश में बिजनेसमैन को वो वैल्यू नहीं मिली, कहीं ना कहीं वो रिस्पेक्ट नहीं मिली, जिसके कारण हमारा देश आज पिछड़े देशों में गिना जाता है। लेकिन जिन देशों के अंदर बिजनेसमैन को वैल्यू दी जाती है, रिस्पेक्ट दी जाती है और उनको प्रमोट किया जाता है, उस देश की इकोनॉमी को एक बिजनेसमैन बदल के रख देता है। तो आज हम इस वीडियो के अंदर उन सारे बिजनेसमैन की बात करेंगे कि एज अ बिजनेसमैन आपको कुछ चीजें करने की जरूरत है जिससे आप अपने business को और बड़ा कर सकते हैं और पूरी दुनिया के अंदर आप अपने business को फैलाकर अपने देश की तरक्की में अपना योगदान दे सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं आपको सात ऐसी चीजें बताऊंगा जो एज अ बिजनेसमैन आपको करना बहुत जरूरी है और ये सात चीजें वो होंगी जो बेसिक हैं। एक सवाल मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि जानना और समझना दोनों एक है या अलग है? शायद आपका जवाब होगा दोनों अलग है। जी हाँ, बिल्कुल दोनों अलग है, क्योंकि जानने का मतलब है कि आपको पता है, लेकिन समझने का मतलब है कि आप उस चीज को करते हैं। तो यहां पर मैं आपको इंफॉर्मेशन नहीं दूंगा, क्योंकि हो सकता है मैं आपको जो बताने वाला हूं वो आप पहले से जानते होंगे। मैं चाहता हूं कि आज आप इसको समझें और अपने जीवन के अंदर इसको इंप्लीमेंट करें, क्योंकि यही वो तरीका है, यही वो बेसिक है जिससे आप पूरी दुनिया के अंदर अपने business को लेकर एक बहुत बड़ा एम्पायर क्रिएट कर सकते हैं और आप इस देश को आगे बढ़ाने में अपना योगदान दे सकते हैं। तो चलिए मैं आपको वो सात चीजें बताता हूं जो बहुत ही बेसिक हैं और शायद आप इसके बारे में जानते होंगे, लेकिन उसके बावजूद भी आज बहुत सारे लोग इसको प्रैक्टिस नहीं करते। जिसमें सबसे पहला बेसिक है सुबह में जल्दी उठना। मैं जितने भी बड़े बिजनेसमैन को देखता हूं उनकी एक रूटीन होती है कि वो सुबह के अंदर तब उठते हैं जब बहुत सारे लोग सो रहे होते हैं। इसका क्या फायदा होता है? अगर आप सुबह जल्दी उठते हैं तो आप लोगों से एक घंटा दो घंटा आगे रहते हैं। मैं जितने भी अच्छे बिजनेसमैन को देखता हूं वो लोग सुबह में उठते हैं और अपने सुबह के एक या दो घंटों को ऐसी प्रोडक्टिविटी वर्क में लगाते हैं जिससे वो रोज अपनी तरक्की करते हैं और रोज पिछले दिन से ज़्यादा ग्रोथ करते हैं। तो इसीलिए अगर आप चाहते हैं कि आप अपने business के अंदर, अपने करियर में, अपने जीवन के अंदर लंबे समय तक आगे बढ़ते रहें तो आपको सुबह में जल्दी उठने की आदत डालनी पड़ेगी। मैं बहुत सारे बिजनेसमैन के बारे में जब पढ़ता हूं तब मैं देखता हूं कि उनका रूटीन सुबह में पाँच बजे या छह बजे शुरू होता है। तो आप कितने बजे उठते हैं जरा कमेंट करके बताइए, और आप भी सुबह में उठने की आदत शुरू कीजिए, क्योंकि दुनिया का हर बिजनेसमैन, दुनिया का हर सफल इंसान सुबह में जल्दी उठकर अपने दिन की शुरुआत करता है। दूसरा बेसिक है, सुबह में उठने के साथ साथ में आपको हफ्ते में 5 से 6 दिन तक अपने आप को 1 घंटा कम से कम अपने शरीर के लिए देना है। जी हाँ, मैं कसरत करने की बात कर रहा हूं, मैं एक्सरसाइज करने की बात कर रहा हूं। कहते हैं स्वस्थ मन का वास स्वस्थ शरीर में होता है। तो अगर आपका शरीर सही नहीं है तो आपका मन सही नहीं होगा, और अगर आपका मन सही नहीं है तो आपके business को ग्रो करने में आपको बिल्कुल भी मदद नहीं मिलेगी। तो अगर आप चाहते हैं कि आपका business लगातार आगे बढ़े तो कम से कम हफ्ते के अंदर 5 या 6 दिन कसरत करने की आदत डालिए। तीसरा बेसिक है कि कम से कम रोज आपको 10 मिनट का ध्यान करना है। ये बहुत पुरानी बातें मैं कर रहा हूं, आपको लग रहा होगा ये सब तो चीजें मुझे पहले से पता है, लेकिन मैंने आपको वीडियो के पहले ही कहा कि आपको पता सब है लेकिन आप करते नहीं हैं, क्योंकि आपको लगता है कि ये बहुत बेसिक चीज़ है, मुझे ये करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन एक बात ध्यान रखना, जितने भी सफल इंसान हैं, जितने भी बड़े बिजनेसमैन हैं, वो लोग रोज कम से कम 10 से 15 मिनट का ध्यान करते हैं। ध्यान करने का मतलब ये है कि एकांत में आंखें बंद करके बैठिए और अपने अंदर होने वाले विचार को देखिए, अपने अंदर उठने वाले विचारों को पहचानिए, अपने आप को शांत कीजिए और ये करके आप नए विचारों को क्रिएट कर सकते हैं। मैं एक वीडियो देख रहा था, उस वीडियो के अंदर एक बहुत ही सफल इंसान ने बताया कि मैं ध्यान सुबह में इसलिए करता हूं क्योंकि ध्यान करने से मुझे नए-नए आइडियाज मिलते हैं, नए-नए विचार आते हैं, जिसको इंप्लीमेंट करके मैं मेरे business को लगातार आगे बढ़ाता हूं। तो अगर आप चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी के अंदर आपका व्यापार पूरी दुनिया के अंदर फैले, तो आपको सुबह में कम से कम 10 से 15 मिनट ध्यान करने की आदत डालनी चाहिए। और चौथा बेसिक है कि रोज कम से कम 5 से 10 पन्ने किसी अच्छी किताब के पढ़िए। जी हाँ, रोज के कम से कम 5 पन्ने या 10 पन्ने किसी अच्छी किताब के पढ़ने की आदत डालिए। मैं जितने भी सफल लोगों को जानता हूं, उन लोगों में ये कॉमन आदत पाई जाती है कि वो पढ़ने में अपना समय बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। मतलब अपना सबसे ज़्यादा कीमती समय वो पढ़ने में, अपने आप को नया सीखने में इन्वेस्ट करते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि आपका व्यापार पूरी दुनिया में जाए और आप भी एक बहुत बड़ा एम्पायर क्रिएट करें, तो आपको पढ़ने की आदत डालनी पड़ेगी। मैं बहुत सारे बिजनेसमैन को जानता हूं जो पूरे साल के अंदर कम से कम 30 से 40 से 50 किताबें पढ़ते हैं और वो किताबें पढ़ने के बाद हमेशा अपने business के अंदर लीड करते हैं। तो अगर आप अपने business में लीडर बनना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि मार्केट के अंदर आपका एक नाम बने, आपकी एक पहचान बने, तो आपको रोज पढ़ने की आदत डालनी पड़ेगी, क्योंकि आप पढ़ोगे तो ही आप आगे बढ़ोगे। पांचवा बेसिक है कि काम शुरू करने से पहले आपको अपना टू डू लिस्ट बनाना बहुत ज़रूरी है। जी हाँ, मैं बहुत सारे लोगों को जानता हूं कि जो लोग सुबह में अपनी ऑफिस पर या अपनी फैक्ट्री पर जाते हैं और उनके सामने जो काम दिखता है वो करना शुरू कर देते हैं और ऐसे करके पूरा दिन वो बिता देते हैं।
शाम को उनको पता चलता है कि मेरा ये इंपॉर्टेंट काम था वो रह गया और उसके कारण उनको कई बार नुकसान का भी सामना करना पड़ता है। तो अगर आपके साथ भी ऐसा होता है तो आपको टू डू लिस्ट बनाने की आदत डालनी पड़ेगी। मतलब आज मैं क्या काम करूंगा, कौन से काम की प्रायोरिटी है, कौन सा काम मुझे पहले करना है, क्या काम मुझे करना है, इन सारी चीज़ों का आपके पास सुबह में एक लिस्ट तैयार होना बहुत ज़रूरी है। मैं खुद लिस्ट बना के काम करता हूं और मैं देखता हूं कि जब मैंने सुबह में लिस्ट बनाई है कि कौन-कौन सा काम मुझे करना है तो उसमें से ज़्यादातर सारे काम शाम तक कंप्लीट हो जाते हैं। छठवां बेसिक है, रोज अपने काम की रिपोर्टिंग खुद कीजिए। यस, रोज अपने काम की रिपोर्टिंग खुद कीजिए। मैं बहुत सारे लोगों को देखता हूं कि वो लोग अपनी टीम से रिपोर्टिंग तो लेते हैं लेकिन खुद अपनी रिपोर्टिंग नहीं करते कि आज पूरे दिन में उन्होंने क्या किया। एक बात हमेशा ध्यान रखना, अगर आप अपने लिए रिपोर्टिंग नहीं कर रहे हैं तो आप कोई काम कर ही नहीं रहे हैं, या फिर आप जो काम कर रहे हैं उसमें क्या गलतियां हो रही है आपको पता ही नहीं चलेगा। तो इसीलिए आपको अपनी खुद की रिपोर्टिंग करना बहुत ज़रूरी है कि आज के दिन मैंने ऐसा क्या किया जिससे मेरे business के अंदर अच्छा ग्रोथ भविष्य में मिल सकता है, ऐसा मैंने आज क्या किया जिससे भविष्य में मेरा business और भी प्रॉफिटेबल बन सकता है। तो आपको अपने काम की रिपोर्टिंग करना बहुत ज़रूरी है। और सातवां और आखिरी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताने वाला हूं, एज अ बिजनेसमैन आपको ये चीज़ बंद करनी है और वो है अननेसेसरी टीवी देखना। मैं बहुत सारे बिजनेसमैन को देखता हूं कि जो लोग अननेसेसरी टीवीज देखते हैं, अननेसेसरी यूट्यूब पर जाकर कई सारे वीडियोस देखते हैं, बहुत सारे ऐसी ऐसी चीज़ें देखते हैं जो शायद उनके business के काम की चीज़ नहीं है, उसके बावजूद भी वो अपना बहुत सारा समय उस जगह पर यूज़ कर देते हैं, उस जगह पर वेस्ट कर देते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि आपका व्यापार पूरी दुनिया में फैले तो आपको अपने समय का ध्यान रखना पड़ेगा, आपको अननेसेसरी टीवी देखने के लिए बंद करना पड़ेगा। मैं टीवी देखने के खिलाफ बिल्कुल नहीं हूं, आप टीवी देखिए क्योंकि मनोरंजन होना भी ज़रूरी है। आप अपना काम छोड़कर अगर टीवी पर ध्यान लगाए हैं और वहां पर आप अपने समय को वेस्ट कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं ये आपके business के अंदर बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकता है। तो आपको अननेसेसरी टीवी वॉचिंग बंद करना पड़ेगा, जिससे आपका बहुत सारा समय बचेगा और उन समय का आप अपने business के ग्रोथ करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये सात चीज़ें मैंने आपको बताई जो एज अ बिजनेसमैन हर एक बिजनेसमैन को करना बहुत ज़रूरी है। और जितने भी सफल बिजनेसमैन हैं इस दुनिया के अंदर, वो सब लोग ये सात चीज़ें करते हैं। मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है, मैं रूबरू लोगों को मिलता हूं जिन लोगों का business 100, 200, 500, 1000 करोड़ है, उन लोगों में ये कॉमन आदतें पाई जाती है। कई बार हम सुनने के बावजूद भी उन चीज़ों को अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट नहीं करते हैं। तो मैंने पहले ही कहा था, basics are not for beginner, it's for winners. अगर आप चाहते हैं कि आप जिंदगी में विनर बने तो इन बेसिक को अपनी जिंदगी में आज से करना शुरू कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि इनमें से कौन सी चीज़ों को आपने करना शुरू किया और उससे आपको क्या फ़ायदा मिला। Thank you so much, wish all the best, धन्यवाद।